Welcome to MyNutritiousRecipes. मेरे चैनल पर आपका स्वागत है। शुरू करने जा रहे हैं अपनी आज की रेसिपी। बहुत ही टेस्टी है और दिखने में भी बहुत ही अच्छी लग रही है, बहुत क्यूट है। तो एक पैन में एक बोल पानी लेंगे, फिर उसमें डाल देंगे एक चम्मच नमक, छोटा चम्मच डाला है मैंने यहाँ पर। फिर उसमें हम डाल देंगे एक चम्मच घी। घी या ऑयल आपकी चॉइस है, आप कुछ भी डाल सकते हैं। जब पानी गर्म हो जाए तब हम उसमें डाल देंगे एक बोल चावल का आटा। अगर आपके पास में चावल का आटा नहीं है तो आप मिक्सी में पीस के चावल का आटा बना सकते हैं। अब हमें इसे अच्छे से मिक्स कर देना है और ढक के तीन चार मिनट के लिए रख देना है। जब थोड़ा सा गुनगुना हो जाए आटा तब हमें इसे एक बर्तन में निकाल देना है और उसे हाथों से अच्छे से मिक्स कर देना है। आप चाहें तो हाथ में ऑयल या घी लगा सकते हैं, क्योंकि ये थोड़ा चिपकेगा नहीं तो हाथ में। और अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए मैं आपको करके बता रही हूँ। इस तरह से हमें इसे मिक्स करना है। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा तब हमें इसकी छोटी-छोटी गोलियाँ बना देनी है, बॉल्स बना देनी है। जितनी छोटी होगी इतनी ज़्यादा अच्छी लगेगी और थोड़ी हम इसे स्टीम करेंगे तो ये फूल भी जाएगी। बस यही हमें थोड़ी मेहनत करनी है, बाकी इस रेसिपी में ज़्यादा कुछ मेहनत है भी नहीं। अब हम स्टीमर रेडी करेंगे। मैं यहाँ छन्नी में रख रही हूँ, नीचे मैंने पानी डाला है और ऊपर से मैंने छन्नी को ग्रीस भी किया है ऑयल से। अब इसे हम पंद्रह से बीस मिनट के लिए ढक के रख देंगे। बीस मिनट के बाद हम देखेंगे हमारी इडली तैयार है। एकदम इस goli idli बनी है, देखिए काफ़ी अच्छी लग रही है, थोड़ी सी फूल भी गई है। अब हम इसे नीचे ले लेंगे और तड़का रेडी करेंगे इसका। तड़का पैन में पैन में ले रहे हैं हम। इसमें डालेंगे दो चम्मच ऑयल या घी, कुछ भी डाल सकते हैं। फिर हम राई डालेंगे इसमें। अब हम डालेंगे थोड़ी सी उड़द की दाल, एक छो, आधा छोटा चम्मच लिया है मैंने उड़द की दाल का। फिर हम इसमें डालेंगे रोस्टेड बेंगल ग्राम्स, थोड़े से डाले हैं मैंने। ये अच्छे से भून रहे हैं तब हम इसमें डाल देंगे सूखी हुई लाल मिर्च। आप अपने स्वाद के अनुसार डालिए लाल मिर्च और करी लीव्स। फिर इसे भूनकर हम इसमें अपनी गोलियाँ डाल देंगे।
ये देखिए, चिपकी भी बिल्कुल नहीं है ये। कितनी स्वादिष्ट लग रही है और दिखने में भी बहुत अच्छी है, एकदम क्यूट सी लग रही है। तो तैयार है हमारी goli idli. अब हम सर्व करेंगे एक प्लेट में। आप चटनी के साथ में सर्व कीजिए। मैंने थोड़ी स्पाइसी बना दी, इसलिए ऐसे ही खाने वाली हूँ। तो अब हम सर्व करते हैं। ये देखिए कितनी अच्छी लग रही है हमारी goli idli. एक बार आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ही सिंपल है लेकिन बहुत ही स्वादिष्ट है। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.